हेलो बच्चों, let's read this question. The question says transmission of HIV infection generally occurs by. ठीक है, तो अगर हम बात करें HIV infection की, HIV infection यानी ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस जो है ये बिलोंग करता है ग्रुप ऑफ वायरसेस को, या हम ऐसा कह सकते हैं कि मेंबर है और ग्रुप, मेंबर है ग्रुप ऑफ वायरसेस का जिनको हम रेट्रोवायरसेस कहते हैं। ठीक है, ये एक डिजीज कॉज करता है जिसको हम कहते हैं एड्स। सो HIV जो है वो क्या कॉज करेगा, एड्स कॉज करता है। अब ये होता कैसे है, तो ये अलग-अलग तरीके से हो सकता है। आप किसी इन्फेक्टेड पर्सन के इन्फेक्टेड पर्सन के साथ सेक्सुअली इन्वॉल्व हो जाते हैं तो उस केस में हो जाएगा। आप इन्फेक्टेड पर्सन का यानी जो उसका ब्लड है वो कंटेमिनेटेड है, वो ब्लड आपके अंदर ट्रांसफ्यूज़ कर दिया जाए तो HIV हो सकता है। हम इन्फेक्टेड जो पर्सन है अगर उसने इंजेक्शन लगवाया है और उसी सेम नीडल को यूज़ कर लेते हैं या डॉक्टर्स यूज़ कर लेते हैं हमारे ऊपर, तो उससे भी क्या हो सकता है, हमारे बाय शेयरिंग इन्फेक्टेड नीडल्स हम क्या हो सकते हैं, HIV infection जो है हमारे अंदर ट्रांसमिट हो सकता है। ठीक है, तो ऐसे बहुत सारे जो है तरीके जिससे कि HIV infection जो है हमारे अंदर ट्रांसफ़र हो सकता है। अगर मदर इन्फेक्टेड है तो प्लेसेंटा के थ्रू बेबी या जो डेवलपिंग फीटस है उसके अंदर भी क्या हो सकता है, HIV transmit हो सकता है। सो ए गिवन है sexual contact with infected person, correct है कि सेक्सुअली हम एक इन्फेक्टेड पर्सन के साथ इन्वॉल्व हैं तो क्या हो जाएगा, हमें भी HIV हो जाएगा या एड्स हो जाएगा। Then given by sharing infected needles, ये भी करेक्ट है। ज़्यादातर ड्रग अब्यूजर्स जो होते हैं यानी ड्रग्स जो कंज्यूम करते हैं उन केसेस में ये देखने को मिलता है हमें। Then infected mother to her child through placenta, ये भी करेक्ट है। तो हमारा जो करेक्ट आंसर चला जाएगा that will be option D. इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आपको ट्वेल्थ की न्यू एनसीईआरटी में पेज नंबर 138 पे मिलेगी। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया है।